Namaskar Doston, इनको देखिए, ये टीएमसी के सांसद हैं और Mamata Banerjee के भतीजे हैं। इनका नाम abhishek banerjee है। आज इन्होंने सदन में एक भाषण दिया, एक ऐसी स्पीच दी कि भारतीय जनता पार्टी का पूरा का पूरा इकोसिस्टम हिल गया। उन्होंने ओम बिरला के साथ बहस की एक मुद्दे पर और इसके बाद हालत ये हो गई कि ओम बिरला अपनी नजरें नहीं उठा पाए, ना उनके पास कोई जवाब बचा हुआ था, ना वो विपक्षी नेताओं से कुछ बोल पाए, ना ही abhishek banerjee से कुछ बोल पाए। क्या हुआ था सदन के अंदर, सब कुछ हम आपको आज इस वीडियो में बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि कल ही, अ, निर्मला सीतारमन ने बजट पेश किया है मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल को, और इस बजट के आने के बाद से ही विपक्ष लगातार इस पर सवाल उठा रहा है। इसी पर, अ, आज भी सदन में डिस्कशन हो रहा था और इसी को लेकर के ओम बिरला भी अपनी बात रख रहे थे। उन्होंने अपने भाषण में नोटबंदी का जिक्र कर दिया। जैसे ही abhishek banerjee ने, अ, नोटबंदी पर बात करना शुरू करी, वैसे ही ओम बिरला तुरंत बोल पड़े कि भाई, अ, नोटबंदी तो 2016 में हुई थी, उसके बाद तो 2019 का चुनाव भी हो गया, आप कहां 5 साल पुराने मुद्दे पर बात कर रहे हैं। बस ओम बिरला ने इतना बोला ही था कि abhishek banerjee तुरंत कहते हैं कि भाई जब, अ, भारतीय जनता पार्टी के नेता 50 साल पुराने मुद्दे पर बात करते हैं, इमरजेंसी के मुद्दे का जिक्र करने लगते हैं, नेहरू के जमाने की बात करते रहते हैं, तब तो आप कुछ नहीं बोलते, तब तो आपकी बोलती बंद हो जाती है, और हम क्या 5 साल पुराने मुद्दे का भी बात नहीं कर सकते। तो abhishek banerjee की दोस्तों इस बात पर ओम बिरला ऐसे खिसियाए कि उसके बाद उनकी नजरें तक नहीं उठ पाई। सबसे पहले आप देखिए कि abhishek banerjee ने क्या कुछ कहा था सदन के अंदर, सुनिए।
Sir, shockingly, counterfeit notes increased by 10.7% in 22, with fake 500 rupees note rising to 101.93% and 2000 rupees note by 54%.
16 के बाद तो 19 में चुनाव हो गए।
Sadly, 130 fellow Indians lost their lives due to heat and the strain of standing in long queues, falling victim to this eccentric decision. That's why we say E for eccentric. Now I come to the last letter. Sir, T.
माननीय सदस्य प्लीज,
T for tragedy.
तो दोस्तों abhishek banerjee भाषण दे ही रहे थे, इसी बीच ओम बिरला क्या कहते हैं उस पर भी आप गौर करिए, देखिए।
माननीय सदस्य आप, माननीय सदस्य आप वर्तमान बजट पे बोले, 2016 के बाद तो 2019 निकल गया।
Sir, T for tragedy. Sir, मैं, सर, बच,
तो देखा आपने किस तरीके से ओम बिरला abhishek banerjee को बीच में, उनकी स्पीच के बीच में टोक करके कहते हैं कि भैया ये तो 2016 की बात है, 5 साल पुरानी बात है, आप इस पर कैसे बात कर रहे हैं। लेकिन फिर abhishek banerjee ने किस तरीके से जवाब दिया वो भी सुनिए।
सर, सर, कोई, कोई साठ साल पहले, कोई साठ साल पहले, कोई साठ साल पहले जवाहरलाल नेहरू का बात करेगा, दूसरे नेताओं का बात करेगा, तब आप कुछ नहीं बोलेंगे।
जवाहरलाल नेहरू का बात वो लोग बोलेगा।
मैं पांच साल पहले का डिमोनेटाइजेशन का बात करूंगा तो आप कहेंगे भाई वर्तमान इशू पे बोलिए।
सब बोलते हैं, सब बोलते हैं। बजट पे, बजट पे, बजट पे
सर, ये पक्षपात नहीं चलेगा सर। मैं बजट पे ही बोल रहा हूं। जब, जब बिप्लब देव बोल रहा था तब सौ साल पुराना बात कर रहा था, पचास साल पुराना इमरजेंसी का बात कर रहा था, तब आप चुप थे।
आप बोलिए।
और अब मैं डिमोनेटाइजेशन का बात कर रहा हूं, आपको चुप रहे।
नहीं माननीय सदस्य प्लीज नो, आप बोलिए अपनी बात पे।
वाह वाह सर वाह। T for tragedy.
तो देखा आपने किस तरीके से abhishek banerjee ने ओम बिरला को भरी संसद में लताड़ दिया है। abhishek banerjee ने दिखा दिया है कि अगर विपक्ष मजबूती के साथ अपनी बात रखता है तो कोई भी बीच में रोड़ा नहीं बन सकता है। भारतीय जनता पार्टी लगातार इमरजेंसी का मुद्दा उठाती रही, कोई मुद्दा नहीं था विपक्ष को घेरने के लिए, लेकिन फिर भी भाजपा ने इमरजेंसी के मुद्दे को भुनाने की कोशिश की, लेकिन सदन के अंदर तब ओम बिरला ने एक शब्द भी नहीं बोला था। और आज जब abhishek banerjee ने पांच साल पुराने इमर-, अ, नोटबंदी की बात की, जिससे पूरे के पूरे, अम, अ, मिडिल क्लास वर्ग चाहे आप ले लीजिए, चाहे आप व्यापारी वर्ग की बात कर लीजिए, सबको जिसका खामियाजा भुगतना पड़ा था, उस नोटबंदी की बात सुनते ही ओम बिरला एकदम तिलमिला उठे। अब इस पर आज, अ, abhishek banerjee ने जिस तरीके से जवाब दिया है, सोशल मीडिया पर वो छाए हुए हैं, उनकी खूब तारीफ हो रही है। लोग किस तरीके से उनकी तारीफ कर रहे हैं, इस पूरे, अम, इस पूरे भाषण का जिक्र कर रहे हैं, वो हम आपको दिखा देते हैं। देखिए, अ, गोविंद प्रताप लिखते हैं कि abhishek banerjee नोटबंदी की बात कर रहे थे, ओम बिरला बोले, अ, दो हज़ार सोलह गया, इस बजट पर बात करिए। abhishek banerjee जब बीजेपी सांसद नेहरू की बात कर रहे थे तब आप चुप थे, मैं नोटबंदी की बात कर रहा तो आप को चुभ रहा है, अ, मामला गर्मा गर्मी वाला हो गया। इसके अलावा सुप्रिया श्रीनेत है कांग्रेस की नेता, उन्होंने भी इसका जिक्र किया है, इसको ट्वीट किया है वीडियो को, और लिखती हैं कि जिस नोटबंदी ने जीडीपी ग्रोथ को आधा कर दिया, जो अर्थव्यवस्था पर सबसे बड़ा प्रभार है, उस पर बोलने से स्पीकर ने मना किया। abhishek banerjee ने सही जवाब दिया। उन्होंने कहा उनको आप सौ साल पुरानी बात नेहरू तक पर बोलने से नहीं रोकते हैं, हमें नोटबंदी पर बोलने से क्यों रोक रहे हैं, ये पक्षपात नहीं चलेगा। इसके बाद जैकी यादव का ट्वीट देखिए। जैकी यादव लिखते हैं कि आज टीएमसी सांसद abhishek banerjee ने लोकसभा में मजे कर दिया। abhishek banerjee नोटबंदी पर बोल रहे थे तो ओम बिरला साहब ने कहा कि नोटबंदी दो हज़ार सोलह में हुई, तब से तो दो हज़ार उन्नीस का चुनाव भी हो गया, तो फिर अब क्यों इस पर बोल रहे हो। इस पर abhishek banerjee ने कहा कि जब वो लोग पचास साल पुरानी इमरजेंसी पर बोलते हैं तब तो आप चुप रहते हैं, और अब आप बता रहे हैं कि नोटबंदी पर नहीं बोलना है। abhishek banerjee ने तगड़ा ट्रोल किया ओम बिरला को। इसके अलावा सौरभ यादव ने भी एक ट्वीट किया है, इसे भी देख लीजिए। सौरभ यादव लिखते हैं कि आप सीनियर हैं, बड़े पद पर बैठे हैं, फिर भी पक्षपात करेंगे तो कोई भी आपसे छोटा आपको सुना ही देगा। टीएमसी सांसद abhishek banerjee नोटबंदी पर बोल रहे थे, तभी लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने टोक दिया कि 2016 की बात आज करने का क्या मतलब है। इस पर abhishek banerjee ने सुना दिया कि जब 60 साल पुराने नेहरू की बात हो रही थी तब आप चुपचाप सुन रहे थे, हम 5 साल पुरानी नोटबंदी की बोल, बात बोल रहे हैं तो आप मना कर रहे हैं, ये तो पक्षपात है। अब जाहिर सी बात है दोस्तों कि, अ, अगर इस तरीके से एक स्पीकर होते हुए ओम बिरला पक्षपात करने लग जाएंगे, विपक्ष को उनकी बात बोलने ही नहीं दी जाएगी और भारतीय जनता पार्टी और सत्ता पक्ष को लगातार उनके हर, अ, तुक के या बेतुके बातों पर प्रमोट किया जाएगा, उनको पूरी छूट दी जाएगी बोलने पर, तो विपक्ष अपने मुद्दे तो उठा ही नहीं पाएगा। ये जाहिर तौर पर पक्षपात ही कहलाएगा। इस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।